है गाइस जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं यह है मेरे पास Redmi Note 10T 5G फोन ओके इस फोन का दोस्तों आज OTG टेस्ट कने वाले हैं और OTG टेस्ट कने के लिए यहाँ पर मेरे पास काफी सारा एसेसरी है जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे है वन टिवी का हर्ड ड्रा या नहीं होता है तो फ्रेंट इस बीडियो को लाइक कर दीजिएगा चैनल पर निवाए तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बिलके आप लों के लिए ऐसे इंट्रेस्टिंग विडियो लेके आते रहता हूं तो चलिए दोस्तों थो वीडियो को सुरू करते हैं त से पहले insert करते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं मेरे पास है एक card reader तो कि इसमें लगा हुआ है एट जीव का इसे लगाते हैं अभी और देखते हैं यह support करता है यह नहीं और तो यहां पर देख सकते हैं इंसर्ट कर चुके हैं और यहां पर एक light भी ब्लिंग कर रहा है, notification भी आ चुका है, okay, tap करने के बाद यहाँ पर देखते हैं, यह देखिए, आप memory card में access कर सकते हैं, कुछ इस परकार से, यहाँ पर मेरा memory card support कर चुका है, जो कि हमारा HD card है, तो इस तरीके से दोस्तों, आप OTG लगा के access कर सकते हैं, तो सारा top में, तो इसे अभी लगाते हैं, और देखते हैं, keyboard mouse support कर रहा है या नहीं कर रहा है, फोन में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, लगा दिया हो, और यहाँ प एक notification भी आ चुका है, configure physical keyboard का, तो यहाँ पर भी चेक कर लेते हैं, mouse, तो यह देखिए, mouse का cursor भी आ चुका है, arrow जो है, देख पार है, पूरा mouse एक परफेक्टली वर्क कर रहा है, यहाँ पर कुछ टाइप करके देखते हैं, तो यह देखिए, पूरा टाइपिंग भी पूरा परफेक्टली हो रहा है, तो आपको अगर घर पी टाइपिंग स्पीड वागरा बढ़ाना है, तो इस तरीके का स्टोरिज सपोर्ट लेता है या नहीं लेता है, यह फोन, तो फ्रेंट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, इंसर्ट कर दिये है, वन टेवी का हार्ट ड्राइप अपने फोन के अंदर, ओटी जी के थुरू, और यहाँ पे एक LED लाइट वीजलर रेट कर जैसे कि आप यह देख पा रहे हैं, और नोटिवेशन की बात के तो अभी तक नोटिवेशन आया नहीं है, वेट कर लेता है, तो जी हाँ दोस्तों कुछ टैम के बाद यहाँ पे नोटिवेशन आ चुका है, USB ड्राइवर इस कनेक्ट, ओके, तो यहाँ पर देखे, इस तरीक से टैप करने क बात एकसेस कर सकते हैं, आपके हाँ ड्राइव में जो भी है, इसके मतलब यहाँ पर दोस्तों, वन टीवी का हाँ ड्राइव भी सपोर्ट करता है, हमारा रेड्मी नोट टेन टी, फाइब जी फोन, जो कि काफी अच्छी बात है, तो फ्रेंट्स, यहाँ पर तो सारा जी की हिल्प से करने वाला हूँ, इस तरीके से दोस्तों आपको ओडी जी पहले लगा लेना है, ओके, और यहाँ पर जो मैं डाटा की विल यूज करने वाला हूँ, वन प्लस नॉट काई डाटा की विल यूज करेंगे, जो कि एक फर्स डाटा की वल है, सबसे बहुत दोस प्लस नॉट की बात करें तो यहाँ पर ज्यादा होगा, यह देखें, 34% चार्ज है, यह देखें, 34% चार्ज है, तो यहाँ पर इंसर्ट करते हैं, यह देखें, चार्ज होना स्टार्ट, और यहाँ पर 10 मिट के लिए चार्ज करेंगे, ज्यादा देर चार्ज नहीं जैसे कि आप यहां पर देख पार है और एक बल मैं डाटा के बल को इंसेट करके दिखा देता हूं आपको चार्ज हो रहा है या नहीं हो रहा है पता चल जाएगा यह देखिए चार्ज हो रहा है ओके तो होने देता है तो कुछ इस परकार से Redmi Note 10D से मैं अपने OnePlus Note को चार्ज क रहता है तो जैसे कि आप यहां पर देख पार है इस टॉप आच में 10 मिट पूरा हो चुका है ओके अब दोस्तों दोनों फोन चेक कर लेते हैं किसमें कितना चार्ज हुआ है और कितना ड्रेन हुआ है तो सबसे पहले Redmi Note 10D से रिवर्स चार्जिंग कर रहे थे ओके इस फोन में 27% चार्जता ओक Això तो यहां पर वी Battery percentage में आपको दिखा देता हूँ है तो यहां पर आप देख सकते हैं अभी 22% चार्ज ऑगादध तो इस परकार से दोस्तों यह चार्ज होता है मतलब 34% चार्ज ऑभी Св टरती सीक्स बाटशेंग यहां बैटरी चार्ज हुए उके तो इमर्जनसी तोर पे दोस्तों इस फोन से इस फोन को चार्ज कर सकते हैं मतलब ड़ी नोट 10 टी जो फोन है इस फोन से रिवर्स चार्जिंग कर सकते हैं ज्यादा स्पीट नहीं मिलेगा लिकिन दोस्तों काफी हद तक आपका साथ देदेगा औ आपको अगर अच्छा लगा तो फिस वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब करते हैं क्योंकि मैं आप लुक लिए इसे इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकि आदे रहता हूं और यहां पर जितना भी ऐसे दिखाया सारा का पाइलिंक डिस्क्रेप्शन में हैंट